है रोधे दोस्तों एक फोरा विश्वव जूचवारा है और हर तरीके से samus को हर तरीके से प्रभावित किए है लेकिन मैं ही आपसे कहना चाहूंगे शेयर करना चाहूंगी कि मैं देख रही हूं कि बहुत सारे लोग बहुत साथा हताश हो गए है negative feel कर रहे है, demotivated feel कर रहे है दोस्तों मैं कहना चाहूं कि self pity के लिए ये वक्त नहीं है क्योंकि जिन लोगों पर सच में आपता आई है वो battlefield में वो इससे जूच रहे हैं पास हताश होने का वक्त नहीं है लेकिन जो लोग overthink करें तो let me tell you हर generation कहीं न कहीं चाहे वो Spanish flu चुब्र प्लेग हो इस तरह के संक्रमान से या महमारी से जूचा है तो आप क्यों समझते हैं कि आप बहुत जादा special है अब आधुनिक्ता इतनी बढ़ गई है जनसंख्य इतनी जादा हो गई है कि जिस तरह से travel हो रहा है तो ये पहिनाना पूरा विश्व एकदम से इसके चपेटे में आ गया है और हमारी भारत की जनसंख्या हो तो दुनिया में सबसे जादा जनसंख्या है भारत की तो हम जिस आधुनिक्ता का मज़ा उठाना चाहते हैं उसके drawbacks भी तो होंगे होंगे लेकिन इस problem में एक खुद बहुत बड़ी problem धन जाना कहां की समझतारी है हमें अगर हम solution नहीं बन सकते तो problem भी नहीं बनना चाहिए दोस्तों हमें जितना हो सगे लोगों के मदद करनी पर सबसे बड़ी बात यह है कि हमें अपनी मदद करनी चाहिए जिसमें के number one आप इस वाद का ध्यान रखिए कि आप संक्रमिक ना हो प्लीज खुद नमबर टू पिछले सादक देखे हम लोग कितने हताशते क्या होगा इस वैक्सिन का कुछ होगा भी कर नहीं लेकिन अब हमारे पास एक वैक्सिन है उसके दवाई है जिन हमारी हो के मैंने नामने कई सालों लग गय तो उनकी वैक्सिन आने में और हमारे पास डॉक्तर्स कह कुछ एक बात बताएए कि जब हम लोग इस सिचुएशन में हैं तो वैक्सिन के खिलाफ गलत अववाएं उडाना मेरे ग़र के कितने स्टाफ हैं वो नहीं जाना चाहते थे लेकिन मैंने सबको रिजिस्टर कराया उनको मनाया उनको समझाया एक तारीक को मैं अपने सब प पाश्मत कोई। जहें।